वैसे तो डीमन स्लेयर्स में पावर का सिस्टम काफी ज्यादा वाइड है, बट अगर हम नॉन डीमन डिपार्टमेंट में देखें तो सबसे ज्यादा पावरफुल हाशिरा रैंक को माना जाता है। ये डीमन स्लेयर की एक ऐसी रैंक है जो सबसे ऊपर मानी जाती है। ये लोग अपनी ह्यूमन बॉडी के पोटेंशियल को एकदम पीक पर ले गए हैं एंड हाशिराज ही वो है जो अपर मून से टक्कर ले सकते हैं। बट गाइस ये टॉपिक काफी डिबेट वाला है कि एक्चुअल में सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट हाशिरा कौन है और उससे कम पावरफुल कौन एंड उससे कम पावरफुल कौन। मेरा मतलब अगर हम हाशिरा को रैंक करें तो रैंकिंग कैसी दिखेगी, एंड that's why मैं ये वीडियो लेके आया हूँ जहाँ पे मैं सारे हाशिराज को रैंक करूंगा, मतलब कि जो करंट हाशिराज है उन्हें भी एंड जो फॉर्मर हाशिराज थे उन्हें भी, ताकि आपको हाशिराज के पावर लेवल का एक प्रॉपर आइडिया मिल जाए। तो गाइज अगर आपका दिन बहुत अच्छा जा रहा होगा तो बहुत बढ़िया, लेकिन अगर आपका दिन अच्छा नहीं जा रहा होगा तो थोड़ी सांस लीजिए, बैठ जाइए और ये वीडियो एंजॉय कीजिए। तो इस वीडियो में मैं बेसिकली, टेक्निकली और लिटरली बारह हाशिराज के बारे में बात करने जा रहा हूँ। इनमें करंट हाशिराज भी हैं और तीन फॉर्मर हाशिराज भी हैं। तो जो सबसे नीचे यानी कि सबसे लेस पावरफुल हाशिरा मानी जाती है वो है Kanae, जो कि आज की डेट में मर चुकी है और ये फ्लावर ब्रीदिंग का यूज करती थी। Kanae Shinobu की बड़ी बहन है, आई I mean mean, थी, और ये फ्लावर ब्रीदिंग का यूज करती है जो कि वाटर ब्रीदिंग का ही एक ब्रांच है। Kanae का सबसे वीकेस्ट हाशिरा होने का एक रीजन है क्योंकि Kanae कभी भी फाइट नहीं करना चाहती थी, वो हमेशा से वॉयलेंस के अगेंस्ट थी। इनफैक्ट इस लड़की की सोच ये थी कि डीमंस एंड ह्यूमंस एक साथ रह सकते हैं और ये एक्चुअल में वही करने का ट्राई कर रही थी, हम्म जो कि काफी डेंजरस बात थी और एक्चुअली में इसका एंड बिल्कुल भी अच्छा नहीं हुआ। अपर मून टू डोमा ने इसको मार दिया। वेल, हम सब जानते हैं कि डोमा को लड़कियों से बड़ा प्यार है, आई I mean mean, वो उन्हें खा जाता है। डोमा को लड़कियां ही खाना पसंद है, बट फॉर्चुनेटली Kanae को डोमा ने नहीं खाया। बट या Kanae का पावर लेवल यहीं तक था। इसके बाद नंबर 11 पे आती है Shinobu, यानी कि Kanae की छोटी बहन। अब अनलाइक Kanae, Shinobu काफी ज्यादा हेट करती है डीमन से और ये डीमंस को प्योर टॉर्चर करके मारती है और ये इंसेक्ट ब्रीदिंग का यूज करती है जो कि फ्लावर ब्रीदिंग का भी एक ब्रांच है। अब डेफिनेटली अपनी बड़ी बहन की तरह Shinobu भी बिल्कुल भी फिजिकली स्ट्रांग नहीं है, बट इसको हाशिरा तो बनना ही था, इसको डीमंस को तो हराना ही था। एंड that's why इसने एक डिफरेंट फाइटिंग स्टाइल इन्वेंट किया जिसमें ये पॉइजन का यूज करती है और बहुत ही ज्यादा डेडली पॉइजन यूज करती है डीमंस को मारने के लिए। Shinobu ना सिर्फ पॉइजन को यूज करती है बल्कि वो डिफरेंट पॉइजन को इन्वेंट करती है अलग अलग डीमन स्लेयर्स के हिसाब से। And that's why Shinobu one of the most deadliest Hashiras में से एक है। बट हाँ, पावर लेवल के मामले में वो नंबर 11 पर है। और हम सभी कैसे भूल सकते हैं कि Shinobu ने अपनी बहन का बदला ऑलमोस्ट ले लिया था। उसने अपर मून को अपने पॉइजन से काफी ज्यादा कमजोर कर दिया था। ऑफकोर्स उसके लिए उसे अपने आप को सेक्रीफाइस करना पड़ा। अब गाइस नंबर 10 पे है Tengen Uzui, यानी कि साउंड हाशिरा, और साउंड हाशिरा और थंडर ब्रीदिंग का ही एक ब्रांच है। अब guys Tengen definitely raw strength के मामले में one of the most strongest Hashiras में से एक है, और हाँ सबसे हैंडसम भी, और हाँ इसकी तीन तीन वाइफ्स हैं।
बट गाइस एक्चुअली में साउंड ब्रीदिंग को हमेशा से ही इंटेल गेन करने के लिए यूज किया जाता है। मतलब कि साउंड ब्रीदिंग को लोग किसी भी एनिमी के लोकेशन को पिन पॉइंट करने के लिए यूज किया जाता था। साउंड ब्रीदिंग कभी भी एक कॉम्बैट ब्रीदिंग स्टाइल नहीं रहा है। बट गाइस Tengen Uzui की हमने ट्रू पोटेंशियल देख ली सीजन टू में, यानी कि एंटरटेनमेंट डिस्ट्रिक्ट आर्क में, जहां पर उसने अपर मून सिक्स को काफी ज्यादा अच्छी टक्कर दी थी। Tengen one of the most fastest Hashiras में से एक माना जाता है। अब नंबर नाइन पे जो हाशिरा है वो है फॉर्मर फ्लेम हाशिरा, यानी कि Shinjuro Rengoku, यानी कि Kyojuro Rengoku का बाप। अब Shinjuro one of the most strongest Hashiras में से एक था डेफिनेटली, और डेफिनेटली इसी बंदे ने Rengoku को ट्रेनिंग दी थी। इनफैक्ट Shinjuro ने ड्रंक स्टेट में एक लोअर मून जिसका नाम हीरो था उसे डिफीट किया था। और हाँ, जो हाशिरा नंबर एट पे यानी Shinjuro से ऊपर आता है वो है Shinjuro का बेटा यानी कि Rengoku Kyojuro. अब definitely guys 90% demon slayer watchers का ये फेवरेट हाशिरा होगा, ऑफ कोर्स फ्लेम हाशिरा, जिसने एक्चुअली में अपर मून थ्री आकाजा से फाइट किया था। हालांकि आकाजा ने Rengoku को बहुत ही ज्यादा इजीली डिफीट कर दिया था, बट स्टिल Rengoku के फीट्स काबिले तारीफ थे। Rengoku की जो खास बात थी वो था उसका will power, मतलब कि लिटरली बंदा आकाजा को सनराइज तक रोक के रख दिया था। अब गाइस जो हाशिरा नंबर सेवन पे आती है वो है Mitsuri Kanroji. आप लोग सोचोगे कि भाई तुमने इसे इतना ऊपर क्यों रैंक किया, मतलब Kyojuro, Kyojuro के बाप को और टेंगन से भी ऊपर। तो हाँ गाइस, आप लोग Mitsuri Kanroji को बिल्कुल भी अंडर एस्टिमेट मत कीजिए। मैं आपको एक फैक्ट बताना चाहता हूँ, इस वीडियो में जितने भी हाशिरा आए हैं मित्सुरी उन सब में से सेकंड स्ट्रॉन्गेस्ट फिजिकली पावरफुल है। इनफैक्ट जब Mitsuri Kanroji मुजान से फाइट कर रही थी तो मित्सुरी ने अपने बेयर हैंड से मुजान के टेंटिकल्स को उखाड़ फेंका था, जो कि बहुत बड़ा फीट है। आई I mean mean, दूसरे हाशिरास तो अपने सोर्ड से भी उसके टेंटिकल्स को काटने में स्ट्रगल कर रहे थे, बट मित्सुरी ने वो काम अपने हाथों से कर दिया। और डेफिनेटली पावर के साथ साथ मित्सुरी के पास फ्लेक्सिबिलिटी का भी कॉम्बो है। और डेफिनेटली मित्सुरी की सोर्ड बहुत ही ज्यादा यूनिक है, जिसका नाम निचिरिन वाइब कटाना है, और मित्सुरी से बहुत ही ज्यादा लॉन्ग रेंज में यूज कर सकती है, बहुत ही फ्लेक्सिबिलिटी एंड बहुत ही पावर के साथ। And that's why Mitsuri one of the most powerful Hashiras में से एक है। नंबर सिक्स पे जो हाशिरा है वो है ज़ेनित्सु का मेंटोर यानी कि Kawajima. अब गाइस ये बंदा अपने जमाने में इतना ज्यादा पावरफुल था और इतनी अच्छी थंडर ब्रीदिंग यूज करता था कि इसको एक निकनेम मिला था रोरिंग थंडर का। डेफिनेटली ये बंदा इतनी उम्र तक सर्वाइव कर गया है, यानी कि इसके पास बहुत ज्यादा विजडम होगी। एंड गाइस डेफिनेटली इसी बंदे ने थंडर ब्रीदिंग के ट्रू पोटेंशियल को अनलॉक किया था। बट गाइस जो हाशिरा इससे भी ऊपर आता है वो इसके एज में बिल्कुल अपोजिट है, यानी कि सबसे यंगेस्ट हाशिरा यानी कि Muichiro. अब डेफिनेटली सीजन थ्री में हमने Muichiro की ओरिजिनल पावर देख ली कि किस तरीके से इस बंदे ने अकेले अपर मून फाइव को हराया। Muichiro मिस्ट ब्रीदिंग का यूज करता है जो कि विंड ब्रीदिंग का एक ब्रांच है, और Muichiro सबसे ज्यादा स्टेल्थिएस्ट हाशिराज में से एक है। ये बंदा सी थ्रू टेक्निक का यूज करना सीख गया था फाइनल आर्क में। और हाँ, इसकी सोर्ड भी रेड टर्न होती है tanjiro की तरह। और गाइस मैं आपको एक बात रिमाइंड कराना चाहता हूँ कि Muichiro इतने कम एज में हाशिरा इसलिए बन गया क्योंकि वो इतनी देर तक ट्रेनिंग करता था कि उसको खून की उल्टियां होने लगती थी। बट गाइस जो हाशिरा नंबर फोर पे है वो है Giyu एंड tanjiro का मेंटर यानी कि Sakonji. Definitely former water Hashira है और गाइस ये अपने जमाने में बहुत ही ज्यादा पावरफुल था। इसके पास भी tanjiro की तरह बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग स्मेलिंग पावर है, मतलब कि ये भी किसी भी एनिमी के लोकेशन को पिन पॉइंट कर सकता है सिर्फ स्मेल करके। इनफैक्ट गाइस इतने बुढ़ापे में भी ये बंदा बहुत ज्यादा पावरफुल है। अब गाइस नंबर थ्री में दो हाशिरास के बीच में टाई हो गया है, यानी कि ओबानाई और Giyu, यानी कि वाटर हाशिरा और सरपेंट हाशिरा। अब definitely guys wind Hashira Sanemi इन दोनों से थोड़ा सा ही ऊपर आता है, बट स्टिल Sanemi इन दोनों से ज्यादा पावरफुल है। बट अभी हम बात करते हैं इन दोनों के बारे में। अब डेफिनेटली Giyu ने वाटर ब्रीथिंग इलेवेंथ फॉर्म को इन्वेंट किया था और हाँ ये बंदा बहुत ज्यादा पावरफुल है। अब गाइस इन्फिनिट कासल आर्क में Giyu ने tanjiro के साथ मिलकर अकाजा को डिफीट किया था, डेफिनेटली डीमन स्लेयर मार्क के साथ। और गाइस अकाजा ने भी Rengoku की तरह ही Giyu को भी एक्नॉलेज किया था और अकाजा ने ये कहा था कि तुम Rengoku से भी ज्यादा पोटेंशियल कैरी करते हो, तुम भी डीमन बन जाओ। बट डेफिनेटली Giyu ने भी मना कर दिया। बट हम ये देख सकते हैं कि अकाजा ने भी Giyu को काफी एक्नॉलेज किया था एंड अल्टीमेटली अकाजा इन दोनों से हार गया। तो ऑफकोर्स Giyu Rengoku से तो काफी ज्यादा पावरफुल है। अब इसके साथ ही आता है ओबानाई यानी कि सरपेंट हाशिरा, इसे आप स्नेक हाशिरा भी कह सकते हो। अब जो सरपेंट ब्रीदिंग होती है ये वाटर ब्रीदिंग का ही एक ब्रांच है एंड डेफिनेटली गाइस ओबानाई इतनी ज्यादा पोटेंशियल कैरी करता है कि इसने फाइनल आर्क में मुजान के अगेंस्ट ब्लाइंड होके फाइट किया था और इसको इसका स्नेक गाइड कर रहा था कि कहां से कौन सा अटैक आ रहा है और इसके रिफ्लेक्सेस इतने तेज थे कि ये बंदा एक्चुअली में उन्हें डॉज करके काउंटर अटैक्स भी कर रहा था। इनफैक्ट ओबानाई का कटाना भी काफी ज्यादा यूनिक है। इसे कटाना इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि इसके एनिमी को इल्यूजन्स आने लगते हैं कि अटैक इस साइड से हो रहा है बट अटैक होता थोड़े डिफरेंट तरीके से है और डेफिनेटली ये उसे बहुत डेडली अटैक्स कर सकता है। <sighs> अब गाइस नंबर टू पे जो हाशिरा है वो है डेफिनेटली Sanemi यानी कि विंड हाशिरा। अब guys Sanemi basically pure berserk है। आई I mean mean, इसकी power almost Giyu and Obanai के बराबर है बट ये एक स्टेप हमेशा उनसे ऊपर रहता है अपने रेज की वजह से। ये बंदा इतना ज्यादा बर्सर्क एंड एग्रेसिवली फाइट करता है कि भाई साहब ये किसी को भी ऑब्लिटरेट कर देगा। इनफैक्ट ये अपर मून वन कोकोशिबो के अगेंस्ट काफी लंबे टाइम तक फाइट किया एंड उसे काफी हैवी ब्लोज दिए थे। इनफैक्ट कोकोशिबो ने इसे इतनी ज्यादा बुरी तरीके से इंजर्ड कर दिया था कि अपर मून वन कोकोशिबो ने ये कहा कि अगर तुम थोड़ा सा भी हिले तो तुम्हारे ऑर्गन्स बाहर आ जाएंगे। बट ऑफकोर्स Sanemi ने अपने वुंड्स को होल्ड करके रखा और एक्चुअल में ये बंदा बेहोश होकर फाइट कर रहा था, अनकॉन्शियस। और डेफिनेटली इस फाइट के तुरंत बाद Sanemi मुजान से लड़ने चला गया और उसको भी हैवी ब्लोज देने लगा। भाई साहब इस बंदे को अगर आप फाइट करता हो देख लो एनिमेटेड वर्जन में तो आप पागल हो जाओगे। इसके बाद आता है डेफिनेटली सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट हाशिरा और हाँ आप सबको उसका नाम पता है, अब तक उसका नाम नहीं आया है तो डेफिनेटली नंबर वन पे उसी का नाम आएगा एंड वो है डेफिनेटली ग्योमी यानी कि रॉक हाशिरा। अब गाइस demon slayer में एक प्रॉपर आर्क है हाशिरा ट्रेनिंग की, और इस आर्क में सारे हाशिरास ने डीमन स्लेयर को ट्रेन किया था, और जो सबसे टफेस्ट ट्रेनिंग थी वो ग्योमे की ही थी, जहां पर कुछ ही गिने चुने डीमन स्लेयर्स पहुंच पाते थे, बाकी सब पीछे ही फेल हो जाते थे। बट ग्योमे की ट्रेनिंग पास करना बहुत ज्यादा <laughs> मुश्किल था। बट इसकी ट्रेनिंग से हमें ये बात रियलाइज हुई कि ग्योमे इतना ज्यादा पावरफुल क्यों है। ग्योमे एक बहुत ही सीक्रेट टेक्निक का यूज करता है, जो कि उतना सीक्रेट नहीं है, बट स्टिल ये कहता है कि अपने इनर स्ट्रेंथ का यूज करो। गाइस कभी आपने ये रियलाइज किया है कि अगर आपके पास टाइम बहुत कम हो और आपके बहुत लंबा डिस्टेंस कैरी करना हो, या अगर आपका घर जल रहा हो और आपको कुछ सामान उठाना हो, तो आपके अंदर अचानक से बहुत स्ट्रेंथ आ जाती है, राइट? उसे इनर पावर कहते हैं शायद। और ग्योमी एक्चुअली में इसी इनर पावर को विलिंगली अवेक करना सिखाता है, and that's why Gyomei strongest Hashira है, फिजिकली भी एंड स्किल्स में भी, क्योंकि अपर मून वन को ग्योमी ने ही सबसे ज्यादा डैमेज दिया था। और हाँ, ये बंदा भी ब्लाइंड है और सारे ब्लाइंड बंदे बैडएस ही होते हैं। एंड डेफिनेटली गाइस ये अपने सोर्ड्स के चेन्स के वाइब्रेशन को फील करके एनिमीज के अटैक्स को काउंटर करता है। ग्योमी की एबिलिटी बताते बताते ये वीडियो काफी ज्यादा लंबी हो जाएगी, क्योंकि अभी बहुत ज्यादा लंबी हो गई है। तो गाइस या यही थी आज की वीडियो। ये रैंकिंग सिर्फ मेरा ओपिनियन है, अगर आपका ओपिनियन डिफरेंट है और अगर आपने डीमन स्लेयर को अलग तरीके से एनालाइज किया है तो नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी लिस्ट जरूर बताइए कि आपके हिसाब से कौन सा हाशिरा कहाँ पे आना चाहिए, मैं उसे पढ़ूंगा। तब तक के लिए मैं आपको मिलता हूँ अपने किसी नेक्स्ट वीडियो में, एंड गुड लक।